हेलो दोस्तों, welcome back my channel. देखिए आज फिर से आ गई हूँ harvesting की वीडियो लेके। और देखिए गुच्छों में टमाटर काफ़ी सारे पके हुए हैं मेरे, और जो ज़्यादा रेड हैं वही तोड़ूँगी क्योंकि अभी ऑलरेडी पिछली harvesting के टमाटर मेरे रखे हैं, तो ज़्यादा नहीं वो करूँगी। और इतने पक रहे हैं कि मैं एक हाथ से तोड़ रही थी तो एक दो फट भी गया था, तो मैं अब इन दोनों हाथों से इसको आराम से तोड़ रही हूँ। बहुत ज़्यादा पक गए हैं, मैंने थोड़ा लेट कर दिया है इनको हार्वेस्ट करने में। तो देखिए काफ़ी सारी harvesting करने वाली हूँ मैं आज, वीडियो में बने रहिए लास्ट तक, देखना मैं क्या क्या हार्वेस्ट करने वाली हूँ। अपने छोटे से garden से छोटे छोटे पॉट में मैं इतनी सब्जियाँ ग्रो कर लेती हूँ। थोड़ी सी मेहनत लगती है, लेकिन हमें जब आ, मैं harvesting करती हूँ तो मेहनत का बिल्कुल भी मुझे वो नहीं होता है कि अंदाज़ा कि मैंने कितनी मेहनत की है इनमें कि कितनी नहीं की है। और इसलिए इतना सुंदर सुंदर harvesting देख के थोड़ा अपने आप ही मन खुश हो जाता है। देखिए खाली तो हम बैठे रहते हैं पूरा दिन, तो थोड़ा हम अपने आप को एक्टिव करके थोड़ी सी gardening करके थोड़े से हाथ पैर हिला के थोड़ा सा काम कर लेंगे तो देखिए इतना सुंदर सुंदर हमें harvesting देखने को मिलेगी। और देखिए इधर में ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी, थोड़ा सा आपको अनुभव हो जाएगा तो आपको हर काम इजी लगने लग जाएगा। ऐसा नहीं है कि अगर आपने एक बार gardening की तो वो सक्सेस नहीं हुई तो दोबारा करनी ही नहीं है। तो देखिए मैं इतनी सुंदर, देखिए मैंने गाजर निकाली है, बैगन निकाला है, और अभी आगे देखिए मैं क्या निकालने वाली हूँ। तो इधर मैं देखिए अब मूली निकालूंगी। मूली तो कई सारी निकालूंगी क्योंकि मेरे को ये जो मेरे परमानेंट प्लांट है इनको फर्टिलाइज़र भी फर्टिलाइज़र वगैरह देना है, तो इसलिए मैं अब सोच रही हूँ इनको खाली कर दूँ, जितना बड़ी हो गई है उतना ही ठीक है। तो मैंने सारे इन गमलों में लगा रखी थी, कई बार से मैं harvesting दिखा रही हूँ इन गमलों में से मूली निकाल के। तो देखिए और ये इतना टेस्टी इनकी सब्ज़ी बनती है, अगर सलाद में खाओगे वो भी बहुत टेस्टी लगती है, सब्ज़ी बनाओगे तो वो भी बहुत टेस्टी बनती है, क्योंकि ये अपने एकदम ऑर्गेनिक तरीके से मैं ये सब्ज़ियाँ उगाई हुई हैं, एकदम ऐसे नहीं कि केमिकल से हमने ये उगाई हैं सब्ज़ी, एकदम बिल्कुल प्योर ऑर्गेनिक तरीके से मैं आपको फर्टिलाइज़र भी जो शेयर करती हूँ, सब्जियों के लिए अलग शेयर करती हूँ, फ्लावर प्लांट के लिए अलग शेयर करती हूँ, तो उसी का हमें बहुत अच्छा देखने का फल मिलता है। देखिए मैंने ये वेस्ट भर दिया था नीचे और ऊपर मट्टी डाल के, तो इस तरीके से मैंने मूली लगाई थी। और देखिए और इधर में प्याज है और ये धनिया है। आज देखती हूँ प्याज धनिया निकालना है कि नहीं। कुछ देखिए एक दो मूली इधर भी है। देखिए मेरा गुड़हल का गमला है, इसमें भी मैंने लगा दिया और कितनी प्यारी देखिए मूली निकल के आई है। आज मैंने काफ़ी सारी मूली हार्वेस्ट कर ली है। और आइए आगे देखते हैं क्या हार्वेस्ट करना है। और देखिए ये आज मेरे को शिमला मिर्च भी हार्वेस्ट करनी है, आपको कई बार वीडियो में दिखा चुकी हूँ इनको। ये ज़्यादा बड़ी नहीं होती हैं, इतनी ही बड़ी होती हैं, तो इनको हार्वेस्ट कर लेंगे तो थोड़ा और फूल और थोड़ी और फ्रूट बनने में थोड़ा हेल्प मिलेगी। सारी एनर्जी प्लांट की यही फ्रूट ले रहे हैं। तो देखिए तीन ये शिमला मिर्च निकाली है।
और देखिए यहाँ से थोड़ा सा मैंने कितना प्यारा सा हरा धनिया निकाला, इतना तेज़ महक आ रही थी इसमें से, बहुत अच्छा लग रहा था मेरे को इसको काटते हुए। देखिए कितनी ढेरों सब्जियाँ मैंने अपने garden से निकाली हैं। थोड़ी सी मेहनत करती हूँ और इतना सुंदर मेरे को रिजल्ट देखने को मिलता है, बहुत अच्छा लगता है जब मैं harvesting करती हूँ। इतनी खुशी महसूस होती है कि चलो सब्र करती हूँ, सब्र का फल मीठा होता है। और देखिए जब फूल फूल वाले पे, प्लांट पे मेहनत करती हूँ तो फूल देख के बहुत खुशी होती है, सब्ज़ी वाले पे मेहनत करती हूँ तो सब्ज़ी हार्वेस्ट करने के बाद बहुत खुशी होती है। और इन्हीं कामों में मेरा सारा दिन निकल जाता है। अपने बच्चे संभालती हूँ, घर संभालती हूँ और ये gardening संभालती हूँ। बाकी दिन दुनिया से मुझे कोई मतलब नहीं है। तो देखिए कितना अच्छे से आज मेरी harvesting निकली है। थोड़ा मेरी गाजर अभी पतली है, पहली बार हार्वेस्ट की है मैंने ये गाजर अब की बारी में। अब मेरी स्टार्टिंग हो रही है धीरे धीरे गाजर harvesting करने की। अगर मेरी वीडियो थोड़ा सा भी अच्छी लगती हो तो लाइक कर दिया कीजिए, चैनल पे नए होते हो तो सब्सक्राइब भी कर लिया कीजिए। तो चलती हूँ, bye bye, take care, happy gardening.